हेलो फ्रेंड्स, आज हमने बिना छौंक और बिना हल्दी, बिना जीरे और बिना हींग वगैरह कुछ भी डाले हुए एकदम चटपटी मसालेदार करेले की सब्ज़ी बनाई है। अक्सर ऐसा होता है कभी-कभी कि घरों में सूतक लग जाती हैं, जिसकी वजह से खाने का टेस्ट थोड़ा गड़बड़ हो जाता है और ना ही खाने में छौंक लगता है, ना ही हींग, जीरा और हल्दी का यूज़ होता है, जिससे कि बच्चे खाना खाने में थोड़ा प्रॉब्लम करते हैं। इसलिए मैंने आज आपको एक सिंपल तरीके से करेले की सब्ज़ी बनाकर दिखाऊंगी। इसके लिए सबसे पहले हमने ये इस तरह से बिल्कुल एकदम कच्चे कच्चे करेले लिए हैं और इसको अच्छे से धोकर हमने साफ़ कर लिया है। सबसे पहले हमें इसकी जो आगे पीछे के डंठल होते हैं, इसको इस तरह से अच्छे से काट कर निकाल कर साफ़ कर लेना है। इस तरह से आप कच्चे करेले को लेंगे तो इसमें बीज भी एकदम कच्चे होते हैं। बड़े करेले में अगर आप इस तरह से गोल कटिंग कर कर बनाएंगे तो उसमें बीज भी साथ में कट जाते हैं। इसलिए इस तरह से करेले को बनाने के लिए हमें एकदम छोटे-छोटे कच्चे-कच्चे करेले लेने होंगे। इसी तरह से हमें बाद बाकी सारे करेले की डंठल को साफ़ कर लिया है। इसमें हम डालेंगे ये कच्चा आम। आप जिस तरह से खट्टा मीठा खाना चाहते हैं उस अकॉर्डिंग आप इसमें आम का यूज़ कर सकते हैं। मैंने इतने करेले में एक कच्चे आम का यूज़ करना है। इस तरह से मैंने इसको भी अच्छे से छीलकर साफ़ कर लेंगे और इसको हमें बारीक बारीक एकदम, या तो आप इसको चॉप कर सकते हैं, मैंने इसमें महीन घिस कर डालूँगी। चलिए सबसे पहले हम करेले के इस तरह से पतले पतले छोटे छोटे पीसेस कर लेते हैं। इस तरह से आप करेले को एक बार बनाकर ट्राई करिएगा, काफ़ी अच्छा टेस्ट देते हैं। इसको हमें छीलने की भी कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि हमारे करेले एकदम कच्चे और कोमल हैं। इसका टेस्ट ही एक अलग बनकर आ, आता है और ये अच्छे से गल भी जाते हैं। इस तरह से हमें सारे करेलों को काट कर रख लेना है। अगर आप मेरे चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर करिएगा, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। करेले भी हमने काट कर रख लिए हैं। इसके बाद हमें जो हमारा कच्चा आम था इसको हमने इस तरह से महीन महीन घिस कर रख लेना है। इस तरह से हमें आप अपने अकॉर्डिंग एक या दो जैसा खट्टा खाना चाहती है उस तरह से इसको घिस कर रख लीजिए। चलिए अब इसको बनाते हैं हम। इसको बनाने के लिए हमने पैन का यूज़ किया है। इस सूतक के टाइम में अक्सर ऐसा होता है कढ़ाई का यूज़ नहीं करती है, इसलिए इसको हम पैन में आसानी से बना सकते हैं। आप चाहें तो इसको कुकर में भी बना सकती हैं, पर कुकर में सीटी लेने से टेस्ट थोड़ा अलग हो जाता है, इसलिए हम इसको पैन में बनाएंगे क्योंकि पैन का यूज़ हम ईज़िली कर सकते हैं इस टाइम में। साथ में हम इसमें कच्चा आम डालेंगे।
और इसके ऊपर से हम डालेंगे थोड़ा सा सरसों का ऑयल। इस तरह से आप इसके साथ ही इसमें सरसों का ऑयल डाल दीजिए। इसकी क्वांटिटी भी हमें अच्छी डालनी है, क्योंकि इसमें ऑयल अच्छा डलता है, तभी हमारे करेले एकदम टेस्टी बनते हैं। एक चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं और चार चम्मच इसमें हम धनिया पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और दो बड़े चम्मच इसमें हम सौंफ का पाउडर डालेंगे, जिससे कि हमारे करेले एकदम अचार की तरह अच्छे चटपटे बनते हैं। देखिए, ये मैंने आपको दिखाया है फ़ूड कलर। इस तरह से आप इसमें येलो फ़ूड कलर को डालिएगा, आपको सब्ज़ी देखने में लगेगा ही नहीं कि इसमें हमने हल्दी का यूज़ नहीं किया है। कुछ ऐसे छोटे छोटे टिप्स होते हैं जिससे कि आप खाने को एकदम अच्छा परफेक्ट बना सकते हैं। जब हमारी सब्ज़ी दिखने में अच्छी लगती है तो खाने में वो टेस्ट अपने आप दुगना देती है, क्योंकि अक्सर क्या होता है, हल्दी ना डालने से खाने का टेस्ट थोड़ा कम आता है और बच्चों को देखने में भी कम अच्छी लगती है। इस तरह से आप इसको एक दो बार अच्छे से चलाइएगा। ज़रा सा हम और, और ला देते हैं, क्योंकि करेले में हमारा तेल की क्वांटिटी अच्छी होनी चाहिए। ज़रा सा पानी डालेंगे और इसको पाँच मिनट के लिए मीडियम गैस पर रखेंगे। चलिए एक बार इसको हम इस तरह से उलटते पलटते हुए एक बार मिक्स कर देंगे, जिससे कि हमारा मसाला चारों तरफ़ से अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। इसी तरह से आप बाद बाकी और सब्जियाँ भी अपने बिना छौंक के बना सकते हैं। मैंने आपको आज एक सब्ज़ी बनाकर दिखाई है। अगर आपको इस तरह से कोई और सब्जियाँ बनानी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पर जाकर बता सकते हैं, जिसको मैं आपको बनाकर दिखा सकती हूँ। चलिए एक बार फिर से हम इसको चला देते हैं। इसी तरह से हम इसको एक बार दस मिनट के लिए ढककर रख देंगे, क्योंकि करेले भी थोड़ा पकने में टाइम लेते हैं। इस तरह से आप इसको बीच बीच में एक दो बार चेंज करते रहिएगा। गैस के फ्लेम को हमें मीडियम रखना है, ना ज़्यादा हाई रखना है और ना ज़्यादा स्लो रखना है। बस इसी तरह से हमारे एकदम चटपटे करेले बनकर तैयार होंगे। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक कर कर मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मेरी वीडियो को शेयर करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स पर लिखकर ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी। इस तरह से हमने इसको कच्चे आम को डालकर हमने आज करेले को बनाया है, क्योंकि ये सीज़न में कच्चे आम अभी अच्छे आ रहे हैं। इसी तरह से आप इसको बीच बीच में चलाते रहिएगा जब तक कि हमारे करेले अच्छे से ना गल जाए। इसी तरह से इसको आप अच्छे से पकाइए और अपने खाने में इसको तीन से चार दिन आप ईजिली खा सकते हैं, क्योंकि ये एकदम अचार की तरह बनते हैं। इसमें कोई ख़राब होने वाली ऐसी चीज़ नहीं है। आप इसको फ्रिज में रखकर तीन से चार दिन तक अपने खाने में यूज़ करिएगा। आप चाहे तो इसमें प्याज भी डाल सकते हैं, पर इस टाइम सूतक चल रहे हैं, इसलिए मैंने इसमें प्याज का यूज़ भी नहीं किया है। इसी तरह से हमारे एकदम अचारी करेले बनकर तैयार हो चुके हैं। एक दो मिनट के लिए इसको हम इसी तरह से उलटते पलटते हुए और चला लेंगे और लास्ट में एक दो मिनट के लिए इसको इस तरह से अच्छे से खोल कर पकाना है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।